हलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स यूपी में आपके आईउस काउंसलिंग का जो सेडूल है वो आच चुका है तो वो सेडूल मैं अभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ लेकिन उस से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन नीट काउंसलिंग से रिलेटेड सभी जानकारी के लिए हमारे नीट काउंसलिंग चैनल को सब्सक्राइब करिए इसके लिए आपको जाना हुआ हमारे होमपेच पर होमपेच पर इसका लिंक आपको मिल जाएगा नीट काउंसलिंग चैनल का जाईए और इसको अभी तुरन सब्सक्राइब करिए साथी बैल का इकन को प्रेस करके All Notification को भी On यहाँ पर कर लीजिए सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी आयूस काउंसलिंग से रिलेटड नीट काउंसलिंग से रिलेटड वीडियो यहाँ पर regular मैं अप्लोड करता रहता हूँ तो आईए अब बात कर लेते हैं UP मैं आयूस काउंसलिंग के सेडियूल की तो यहाँ पर जो है सेड्यूल आपको मिल जाएगा वेपसाइट पर DIR IUS की वेपसाइट पर आपको जाना है वहाँ पर जाएंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिए फिलाल मैं आपको बता दूँ कि रेजिस्टेशन जो है वहाँ आपके स्टार्ट हो गए है 22.08.2019 से 31.08.2019 तक यह जो है ओनलाइन रेजिस्टेशन आपके चलने वाले हैं ओनलाइन विकल भरने की तिथी जो है आपकी यानि की 24 फिलिंग जो होगी वो आपकी होगी 31.08.2019 से 29.2019 तक इसके बाद पिर्थम चरन की जो काउंसलिक है यानि की फर्स राउंड की जो काउंसलिंग है इसके माध्यम से सीट का जो आवंटन आपका होगा वो होगा 59.2019 को पिर्थम चरन की काउंसलिंग के माध्यम से आवंटन सीट का जो सत्यापन होगा यान की कनफॉर्मिशन जो होगा वो होगा आपका 99.2019 से 12.09.2019 तक यहां तक आपका जो है की दुतिये चरण की काउंसलिंग के माध्यम से सीट का आवंतन 179-2019 को यहां पर होगा लेकिन यहां पर यह नहीं कहा गया है कि आपका सेकंड राउंड के लिए आपके रेजिस्टेशन भी कराए जाएंगे तो जिन स्टुडेंट के कम नंबर हैं उनके लिए मैं कहूंगा कि आप लोग अगर सेकंड राउंड में सोच रहे हों आपको मिल जाएगा तो आपको यहां पर अभी ही रेजिस्टेशन कराना होगा सेकंड राउंड के लिए रेजिस्टेशन यहां पर नहीं आएंगे ठीक है जो लोग अभी रेजिस्टेशन यहां पर करा लेंगे यान की 22 से 31 की बीच में अगर आपका registration हो गया तो आपको second round में participate करने का मौका है यहां पर मिल जाएगा ठीक है उसके बाद next जो registration की process start होगी वो सीधे आपके मौपप राउंड के लिए होगी 21 9 2019 से 25 9 2019 तक मौपप राउंड की counseling एवं प्रबेस की जो तितिय वो आपके 28 9 2019 से 30 9 2019 तक रहेगी तो यह जो है आपका पूरा schedule है आपकी NEET की जो IOS में मलब IOS की जो counseling है वो जो UP में होने वाली है उसका ठीक है आपको करना क्या है बस IOS की counseling की जो website है उस पर जाना है बहुत सारे student यह कह रहा है कि अभी 2018 का schedule वहाँ पर दिखा रहा है तो आप जाईए उस पर पहले उसको refresh कीजिए ठीक है उसके बाद आपको 2019 का schedule दूल दिख जाएगा और साथ ही registration की process के लिए आपको link भी वहाँ पर मिल जाएगा साथ ही मैं आप से बात करूं कि अगर आप पूरी complete जानकारी आप चाहते हैं IOS की counseling के बारे में तो आप मेरे need counseling बाला जो channel है उसको subscribe करिए वहाँ जाए रेगुलर update आपको वहीं पर related कोई और जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझसे comment section में पूंच सकते हैं फिलाल मिलते हैं next video में एक नई information के साथ